हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज हम लेकर आए हैं आपके भी छोटे बच्चे में ज़्यादातर ये देखने को मिलता है यानी salivation, मुंह से लार का टपकना। जो छोटे बच्चे होते हैं उनको हमेशा मुंह से लार टपक रहता है। कुछ ऐसे बच्चे होते हैं आठ साल दस साल के, उनके भी सोने के दौरान जो होती है लार salivation होते रहता है। उनके पिल्लों पे जो है स्टिकी थ्रेड लाइक हमेशा डिस्चार्ज मुंह के साइड से निकलते रहता है। आखिर हम जानते हैं क्यों ऐसा मुंह से लार निकलता रहता है, क्या ऐसी कमी रहती है, क्या ऐसी वजह रहती है जो बच्चे में एक्सेस salivation होता है, मुंह से लार टपकता होता है। आखिर मुंह से लार टपकना क्या सही है या गलत, क्या ऐसी बीमारी हो सकती है, किस कारण से आखिर बच्चे हमेशा मुंह से लार टपकाते रहते हैं, चलिए जानते हैं वजह क्या है। तो इसका मुख्य कारण क्या है, छोटे बच्चे में खास करके देखा गया है जो बच्चे एक साल से नीचे के हैं उनमें होता है क्या, उनको प्रॉपर रूप से ये आइडिया नहीं होती है कि मुंह का कैसे चबलाना है, मुंह का उसका प्रॉपर फंक्शन नहीं करता है। इस वजह से भी उनकी छोटे बच्चे में खास करके मुंह से लार टपकता रहता है। कुछ ऐसे बच्चे हैं छोटे जिनको सर में गंदगी रहती है, किसी तरह की इरिटेशन होती रहती है, इचिंग होती रहती है, उस वजह से भी आपको लार आते रहता है। अगला एक कंडीशन होती है छोटे बच्चे के लिए, ये दोनों कंडीशन में देखा गया छोटे बच्चे में, जो बड़े थोड़े से बच्चे हैं उसमें भी देखा गया, जिनको पेट डिस्टर्ब रहती है, यानी जिनकी पाचन क्रिया गड़बड़ रहती है, जिनको गैस में बनते रहना, बार बार गर्ट की शिकायत होती है, उसके वो कब्जियत होती रहती है, हमेशा एसिडिटी होती रहती है, पेट फुला देता है, पॉटी क्लियर नहीं होती है, इस कंडीशन में देखा गया। जिन कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनको वर्मिक इफेक्ट यानी पेट में आदि कीड़े छोटे पड़ गए हैं, आंत आपको ठीक से डाइजेशन नहीं करे, पचा नहीं रही, उस वजह से हो सकती है। आपको हो सकता है किसी तरह की गले में सूजन आ रही है, किसी तरह के छाले पड़ गए हैं, apthae बन गई है, गले के अंदर जो ब्लिस्टर उजला उजला हो जाता है, उस वजह से भी आपको मुंह में बहुत ज़्यादा एक्सेस salivation होगा, लार टपकते रहता है। कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनको गले के अंदर सूजन हो जाती है, यानी tonsillitis हो जाती है, जिनको गले में सूजन और दर्द होती है, उस वजह से भी उनको लार टपकते रहता है। कुछ ऐसा बक्कल कैविटी है जिसमें किसी तरह का अल्सरेशन हो जाए, उस वजह से भी ये दिक्कत आती है। आपको ये सारी समस्या देखने को मिलता है। अब हम बात करेंगे इससे बचने के लिए क्या ऐसी बेस्ट दवा लें, तो हम बात करेंगे इससे बचने के लिए आप क्या करें। तो चलिए इसी तरह का नए वीडियो देखने के लिए यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए अब हम बात करेंगे ऐसी कौन सी बेस्ट दवा लें, ऐसी कौन सी बेस्ट दवा आपके होम्योपैथ ने बनाई है जो कि बच्चे छोटे जो होते हैं उनके मुंह से हमेशा लार टपकते रहना, हमेशा salivation होते रहता है, हमेशा गीला होते रहता है जैसे लगेगा। कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनको मेंटली प्रॉपर प्रॉपर रूप से डेवलप नहीं होने की वजह से भी उनको हमेशा लार टपकते रहता है, सेंस कमज़ोर रहती है, उस वजह से भी होता है। अगला कंडीशन हो सकती है इसके लिए हम क्या दवाई लेंगे चलिए जानते हैं। इसके लिए बेस्ट दवाई हम लोग चलाते हैं मर्क्यूरियस, यानी मर्क्यूरियस एक मरकरी ग्रुप की दवाई है जो कि आपको 30 पावर में लेना है। दो दो बूंद करके तीन बार सियाने आदमी लेंगे और बच्चे के लिए एक एक बूंद करके तीन बार एक चम्मच पानी में तीन बार लीजिएगा तो छोटे बच्चे में ये सारी समस्या। कंडीशन क्या रहेगा इस दवाई का, बच्चे को हमेशा लार टपकते रहता है, बहुत ज़्यादा salivation होते रहता है, मुँह से रात दिन हमेशा ज़्यादातर सोता है तो इनको दिक्कत बढ़ती है, सोने पे salivation ज़्यादा होगा। और ये कंडीशन apthae अधिक कॉज फैक्टर आपको apthae हो गई, मुंह में छाले पड़ रहे हैं उस वजह से हो रहे हैं, किसी तरह के बक्कल कैविटी में सूजन हो गई है, किसी तरह का अल्सरेशन रह गया उसमें भी अच्छी काम करती है। कुछ ऐसे पेशेंट है जिनकी टंग के बीच में एकदम लगेगा फर, मतलब दरार टाइप का, फिशर टाइप का लगेगी, उस वजह से इस कंडीशन में दिया जाता है। अगला कंडीशन यदि मुंह में लहर के साथ ये दिक्कत आती है उस वजह से भी देते हैं। दांत में दर्द हो रही है उस वजह से दिया जाता है। किसी को यदि पैरोटिड ग्लैंड में यानी मम्प्स, किसी को गलसुआ हो गई है, ये जो पैरोटिड ग्लैंड में सबमैक्सिलरी ग्लैंड में सूजन आ गई है, उस कंडीशन के लिए भी ये दवा बहुत अच्छा काम करती है। दांत यदि उखाड़ दिए हैं उसमें ब्लीडिंग हो रही है, गम में सूजन हो रही है उससे ब्लीडिंग आ रही है, ये सारी समस्या को ये दूर करेगी। बस एक दवा मर्क्यूरियस का तीस पावर लेंगे, किसी भी तरह की salivation को बिल्कुल ठीक करेंगे। चलिए इसी तरह का नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।